इस कहानी में हमारा कालू एक जंगल का sarpanch है और बहुत लालची भी है। चलिए देखते हैं हमारा कालू इस कहानी में क्या-क्या कांड कर रहा है।
अरे ओ सुंदरी, मेरे लिए जल्दी से एक कप चाय तो ले आना, मुझे बाहर जाना है, जल्दी से चाय लाओ।
ये लीजिए कालू जी, आपकी चाय।
जब तक तुम्हारे हाथ की चाय नहीं पी लेता सुंदरी, मेरा तो दिन शुरू ही नहीं होता।
अब मस्का मारना बंद कीजिए कालू जी, तारीफ के बदले मुझे कुछ तोहफे भी दिया कीजिए।
ओ ओ ओ सुंदरी, मुझे देर हो रही है, अभी मैं चलता हूँ।
जब भी मैं आपसे कुछ मेरे लिए तोहफे में मांगती हूँ तो आप कोई बहाना बनाकर यहाँ से चले जाते हैं। दो दिन में हमारी शादी की सालगिरह आ रही है कालू जी, मुझे ना तोहफे में एक सोने का हार दिलवा दीजिए।
हाँ, सोने का हार? तुझे सोने की कीमत तो पता है ना सुंदरी, साठ हजार रुपए में एक तोला हो गया है सोने का। अगर मैं दो किडनियाँ और दो आंख बेच दूंगा तो भी एक तोला सोना नहीं आएगा, उतना महंगा हो गया है सोना। जितना तेरे पास सोना है तू उतने में ही खुश रहना, सीख ले, यही तेरे लिए अच्छा होगा। अभी मैं चलता हूँ।
जाइए जाइए, कंजूस मक्खी चूस कहीं के।
कुछ कहा सुंदरी तुमने?
जाइए जाइए कहा है हमने कालू जी।
फिर Kalu kauwa वहाँ से चला जाता है। सुंदरी कालू के जाने के बाद कहती है,
बुड्ढा कहीं का, हमारी शादी होकर एक साल पूरे हो गए, मुझे एक भी तोहफा नहीं दिया इस बुड्ढे ने। दिखने में तो कितना अमीर लगता है, मगर अपनी पत्नी को एक तोहफा नहीं दे सकता, भीख मंगा कहीं का।
दूसरी तरफ Kalu kauwa जो जंगल के सारे पक्षियों से पैसे वसूल करने जाता है।
सुनो सुनो सुनो, इस जंगल के sarpanch जी आ रहे हैं, सावधान।
आ गया हरामखोर कौवा। कहने में तो इस जंगल का ये sarpanch है, मगर ये हमसे ही लूट कर खाता रहता है। हर दिन इसे पैसे दे दे कर तो हमारी हालत तो खराब हो गई है।
ना जाने कब तक ऐसे ही हम इस कालू कौवे को पैसे हर रोज देते रहेंगे।
अरे आपस में क्या बुराई कर रहे हो मेरे बारे में?
कुछ नहीं sarpanch जी, हम आपके बारे में क्या कह सकते हैं।
झूठा कहीं का, मुझे उल्लू समझते हो क्या? मैं जानता हूँ कि तुम मेरे बारे में ही बुराई कर रहे थे। सच कह रहा हूँ ना, गंदे आंख वाले कबूतर, ज्यादा मेरे बारे में चपड़ झपड़ की तो कल से तुम दोनों को पैसे दोगुना देना होगा।
अरे माफ कर दो sarpanch जी, हमसे भूल हो गई है, हम आइंदा आपके बारे में कुछ नहीं बोलेंगे।
ये हुई ना बात, ऐसे ही डरते रहना, कालू कौवे को बहुत पसंद आता है।
Kalu kauwa उन पक्षियों से पैसे लेकर वहाँ से बबलू चिड़ा के पास जाता है।
अरे ओ चिड़ा, तुझे क्या अलग से बताना पड़ेगा? चल निकाल पैसे।
पैसे? किस बात के पैसे?
उस जंगल में बबलू चिड़ा नया था, वो नहीं जानता था कि इस जंगल में रहने के लिए कालू कौवे को हर रोज बीस रुपये देने होते हैं। अगर कोई पक्षी कालू कौवे को पैसे नहीं देता था तो Kalu kauwa उस पक्षी का जीना हराम कर देता था।
अरे तू क्या इस जंगल में नया है?
हाँ हाँ कौवे भाई, मैं इस जंगल में नया हूँ।
तो मैं तुझे इस जंगल के कुछ नियम बता देता हूँ, ध्यान से सुनो। मैं यहाँ का एकलौता sarpanch हूँ। मुझे तू आज से sarpanch जी कहकर पुकारना होगा और मुझे हर रोज 20 रुपए तुझे देना पड़ेगा।
किस बात के बीस रुपए sarpanch जी?
अगर तुम्हें इस जंगल में रहना हो तो तुम्हें 20 रुपए देना ही होगा, वरना मैं तुम्हें इस जंगल में रहने नहीं दूंगा।
क्या ये जंगल आपका है? अगर ये जंगल आपका है तो इस जंगल के जायदाद के पेपर दिखाइए।
बबलू की बातें सुनकर Kalu kauwa चौंक जाता है। कालू की जबान से तो एक शब्द भी बाहर नहीं निकल रहा था। Kalu kauwa बबलू की बातें सुनकर मन ही मन सोचता है,
अरे इस जंगल में ये नया चिड़ा कहाँ से आ गया जो मुझसे ही इस जंगल के कागज पूछ रहा है? कालू जल्दी से निकल ले बेटा, अगर ये इसी तरह से सवाल पर सवाल पूछता रहा तो मैं तो नंगा हो जाऊंगा।
ऐसा सोचकर Kalu kauwa वहां से भाग जाता है। कालू कौवे को घबराकर भागते देख तोता और कबूतर चौंक जाते हैं और आपस में बातें करते हैं।
अरे यार कबूतर, तूने देखा इस चिड़े की बात सुनकर तो वो Kalu kauwa किस तरह से यहाँ से भाग गया।
हाँ यार तोते, सच में उस चिड़े की बातें सुनकर तो कालू कौवे के तो पसीने छूट रहे थे।
चल चल कबूतर, उस चिड़े से दोस्ती करते हैं, बेचारा इस जंगल में नया है।
फिर वो दोनों बबलू चिड़ा के पास जाते हैं।
अरे चिड़ा, तूने ऐसा क्या कह दिया उस कालू कौवे से कि वो बिना जवाब दिए यहाँ से भाग गया? हम उसे अच्छी तरह से जानते हैं, वो बिना पैसा वसूल किए यहाँ से हिलता भी नहीं है, और तूने उसे भगा दिया।
मैंने तो sarpanch जी को इतना कहा था कि जंगल के प्रॉपर्टी के पेपर दिखाइए, मगर आपके जंगल के sarpanch जी तो नौ दो ग्यारह हो गए। अगर वो प्रॉपर्टी के पेपर दिखा देते तो मैं उन्हें बीस रुपए दे देता, मगर आपके sarpanch जी तो भाग गए।
दूसरी तरफ कालू जो घर जाकर अपना एक पंख अपने सर के ऊपर रखकर बैठ जाता है। sundri Kavi कालू कौवे को देखकर कहती है,
अरे कालू जी, क्या हो गया है आपको? आप सर क्यों पकड़ कर बैठे हो और मुंह भी लटकाए हुए हो? क्या कोई भूत देख लिया है आपने?
अरे अपनी बकवास बंद कर sundri।
तो बताइए ना कालू जी, क्या हुआ है आपको? आपका मुंह इतना उतरा हुआ क्यों है?
वो कोई चिड़ा है जो इस जंगल में नया है। आज मैंने उससे बीस रुपए क्या पूछ लिया, वो मुझसे इस जंगल के प्रॉपर्टी के पेपर पूछने लगा। उस चिड़े का सवाल सुनकर मेरे तो पसीने छूटने लगे। अभी मैं सोच रहा हूँ sundri, अभी मैं इस जंगल के प्रॉपर्टी के पेपर कहाँ से लाऊं? मैं तो इस जंगल का मालिक नहीं हूँ। अगर कल सभी पक्षियाँ आकर मुझसे पूछेंगे तो मैं उन्हें क्या जवाब दूंगा sundri?
कालू जी, आप डरिए मत, हम उस चिड़े को मरवा देंगे। ना बजेगी बाज, ना बजेगी बांसुरी।
नहीं sundri, अगर वो चिड़ा मर गया तो उसका इंजाम मुझ पर ही आ जाएगा। जंगल के सभी पक्षियों को शक हो जाएगा कि मैंने ही उस चिड़ा का खून करवा दिया है।
तो फिर आप क्या करेंगे कालू जी?
मुझे सोचने दो sundri।
Kalu kauwa रात भर सोचता है, फिर देखते ही देखते अगली सुबह भी हो जाती है।
कालू जी, आप रात भर जागते रहे, क्या सोच रहे थे आप?
मैं डुप्लीकेट पेपर बनवा दूंगा sundri। अगर कोई पक्षी मुझसे पूछेगा तो मैं उस डुप्लीकेट पेपर को दिखा दूंगा।
आप पेपर्स कैसे बनाओगे कालू जी? इस जंगल में तो पढ़ा लिखा कोई नहीं है।
नकली पेपर कौन बनाता है वो मैं नहीं जानता sundri। ये पूछने के लिए तो मुझे मामा जी के पास जाना होगा। अभी मैं चलता हूँ।
Kalu kauwa ऐसा कहकर अपने मामा जी के पास जाता है।
मामा जी, मामा जी, मुझ पर मुसीबत का पहाड़ टूट पड़ा है। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि अभी मैं क्या करूं। क्या मुसीबत आ गई है कालू, जरा मुझे खुल के बता। मैंने मेरे जंगल के सारे पक्षियों को ये कहा कि ये जंगल मेरा है, और तो और मामा जी, हमारे जंगल के सारे पक्षी लोग ये मान गए कि वो जंगल मेरा है। मुझे हर दिन के बीस रुपए देने लगे। मगर ना जाने मामा जी, कल मेरे जंगल में एक नया चिड़ा आ गया है। वो मुझसे जंगल के प्रॉपर्टी के पेपर पूछ रहा है। अभी मैं कहाँ से लाऊंगा जंगल के पेपर? अगर उस चिड़ा ने जंगल के सारे पक्षियों को कुछ उल्टा सीधा पट्टी पड़ा दिया तो सारे जंगल के पक्षियाँ एक होकर मुझे मारने लग जाएंगे। मामा जी, कुछ कीजिए मामा जी।
मेरे होते हुए ऐसा कुछ नहीं होगा कालू तुझे। हम ना नकली प्रॉपर्टी के पेपर बनाएंगे, तू चिंता मत कर, तू चल मेरे साथ।
फिर कालू और कालू का मामा नकली प्रॉपर्टी पेपर्स बनाने के लिए उल्लू के पास जाते हैं।
उल्लू, हमें जंगल के नकली प्रॉपर्टी के पेपर बनाने हैं। जंगल के नकली पेपर बनाने हैं? किस जंगल के नकली पेपर बनाने हैं तुम्हें? सुंदरवन जंगल के नकली प्रॉपर्टी के पेपर बनाने हैं। क्या सुंदरवन जंगल के नकली पेपर? मैं नहीं बना सकता, क्योंकि वो चील दीदी का इलाका है। अगर उन्हें ये भलक भी लग गई तो हमें वो जंगल से गायब कर देगी। मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। क्या कहा? सुंदरवन जंगल चील दीदी का है? अरे उल्लू, इसके बारे में चील दीदी को कुछ मत कहना। ये सब मेरे निकम्मे भांजे की वजह से मैं यहाँ आ गया हूँ। चल कालू, यहाँ से चल।
फिर कालू और कालू का मामा एक पेड़ के डाली पर बैठ जाते हैं और बातें करते हैं।
अरे कालू, तू नकली पेपर बनाने की बात अपने दिमाग से निकाल दे, वरना अपनी जान से हाथ धोना पड़ेगा। मगर मामा जी, मेरी पूरी बात तो सुनिए, वो चील कौन है? अरे धीरे बोल धीरे, उन्हें चील दीदी कहते हैं। अगर तुझे मरना है तो तू मर, मैं कुछ नहीं कर सकता। बस मैं यहाँ से जाता हूँ और तू भी यहाँ से भाग जा। तुझे सुनना है ना चील दीदी कौन है? वो सुंदरवन जंगल की डॉन है और सुंदरवन जंगल की मालकिन भी है। उस चील दीदी ने अब तक सौ पक्षियों को मार डाला है। उसके सामने कोई भी ऊंची आवाज में बात नहीं कर सकता, क्योंकि वो सारे जंगल की डॉन है, डॉन। समझ ले कालू, समझ ले। मामा जी, मुझसे बड़ी गलती हो गई, कृपया करके ये सारी बात चील दीदी को मत बताना। मैं इस जंगल को छोड़कर भाग जाता हूँ।
उस जंगल में bulbul ने दो अंडे दिए हुए थे। वो अपने अंडों का बहुत अच्छे से ख्याल रखती थी। उसी जंगल में sundri Kavi और Kalu kauwa भी रहा करते थे। एक दिन sundri Kavi अपने पति कालू कौवे से कहती है,
कालू जी, मुझे अंडे खाने का बहुत मन हो रहा है।
तुझे पता है ना sundri, हम हमारा जंगल छोड़कर इस जंगल को क्यों आ गए हैं?
पता है, पता है कालू जी, हमने उस जंगल में हर रोज रात को पक्षियों के अंडे चुरा चुरा कर खाया करते थे, जिसके कारण वहाँ के सभी पक्षियों ने मिलकर हमें उस जंगल से बाहर कर दिया।
तुम्हारा इरादा क्या है sundri? इस बार अंडा चुरा कर मार खाना है तुझे? अगर पकड़े गए तो?
आप उसकी चिंता मत कीजिए कालू जी, हम किसी के पकड़ में नहीं आने वाले।
मैंने सुना है बुलबुल ने अपने घोंसले में दो अंडे दिए हैं, हम उसके अंडे को खा लेंगे।
अरे बुलबुल तो बहुत काली है और उसके अंडे भी काले ही होंगे।
अरे बुद्धू, ताजा अंडा है वो। वो अंडा पीला होता है, काला नहीं। मेरे पास एक प्लान है, ध्यान से सुनो।
सुंदरी कवि कालू के कान में प्लान बताती हैं।
हाँ हाँ, ये प्लान बहुत अच्छा है सुंदरी।
सुंदरी नाम है मेरा, मेरे प्लान सुपर से डुपर होते हैं।
फिर वो दोनों उड़ते उड़ते बुलबुल के घोंसले के पास जाते हैं और एक पेड़ पर छिपकर बुलबुल पर नजर रखते हैं।
कालू जी, आप उस बुलबुल पर नजर रखो, मैं अभी आती हूँ।
सुंदरी कवि अपने प्लान के मुताबिक अंडे के छिलकों को ढूंढने निकलती हैं। उस सुंदरी कवि को अंडे के छिलके मिल जाते हैं। सुंदरी कवि टूटे हुए छिलकों को लेकर उन्हें जोड़कर एक अंडा बना देती हैं और उस अंडे को लेकर कालू कौवे के पास जाती हैं।
तुम्हें अंडे के छिलके मिल गए सुंदरी?
हाँ हाँ कालू जी, मुझे छिलके मिल गए और मैंने उन छिलकों को गम के मदद से जोड़ भी लिया। ये देखिए अंडा।
ये तो सच में बुलबुल का अंडा जैसा ही लग रहा है।
जब ये बुलबुल पानी पीने जाएगी तो हम एक अंडे को बदल देंगे।
कुछ देर कालू और सुंदरी इंतजार करते हैं, मगर बुलबुल अपने अंडों को छोड़कर वहां से हिल भी नहीं रही थी।
अरे कालू जी, ये मोटी बुलबुल तो अपनी जगह से हिल भी नहीं रही है। मेरे पेट में भूख की वजह से गुड़गुड़ की आवाज आने लगी है कालू जी। ना जाने ये काली बुलबुल कब यहाँ से जाएगी और कब मैं इस अंडे का स्वाद चखूंगी।
धीरज रखो सुंदरी, इंतजार का अंडा मीठा होता है।
कुछ देर बाद बुलबुल इधर उधर देखती है। लगता है कोई नहीं है यहाँ, जल्दी से जाकर पानी पीकर आ जाती हूँ। रात भी होने ही वाली है, अगर रात हो गई तो मैं नदी पर पानी पीने जा नहीं सकती। सुबह तक तो मेरा गला सूख भी जाएगा। जल्दी से जाकर आ जाऊंगी।
चलो चलो कालू जी, बुलबुल चली गई, मुझे बहुत भूख लगी है, जल्दी चलो।
फिर Kalu kauwa और sundri Kavi बुलबुल के घोंसले में जाते हैं और एक ताजा अंडा उठाकर दूसरा अंडा रख देते हैं और बुलबुल के अंडे को लेकर वहां से भाग जाते हैं। फिर वो दोनों उस अंडे को अपने घोंसले में ले जाकर खाने लग जाते हैं।
कालू जी, देख लिया बुलबुल का अंडा काला नहीं पीला है।
हाँ सुंदरी, काला तो नहीं है और अंडे का स्वाद तो बहुत स्वादिष्ट है।
दूसरी तरफ बुलबुल जो नदी से पानी पीकर अपने घोंसले में वापस आ जाती है। मेरे अंडे तो सही सलामत हैं। बेचारी बुलबुल, उसे तो पता भी नहीं लगता कि उसका एक अंडा वहाँ नहीं है। कुछ दिन यूं ही गुजर जाते हैं। बुलबुल के एक अंडे से एक सुंदर सा बच्चा निकलकर बाहर आता है। मम्मा, मम्मा, मुझे भूख लगी है। मुझे पता है बेटा, आपको भूख लगी है, ये लो अंगूर खा लो। कुछ अंगूर अपने आने वाले भाई या बहन को बचा कर रखना बेटा, वो रात तक अंडे से बाहर आ जाएंगे। फिर देखते ही देखते रात हो जाती है। बेचारी बुलबुल बिना सोए उसी अंडे को देखती रहती है। अगली सुबह भी हो जाती है। अपने दूसरे अंडे को देखकर बुलबुल बहुत परेशान हो जाती है। अरे मेरे अंडे से बच्चा बाहर क्यों नहीं निकल रहा? मैं जाकर रानी चिड़िया को पूछती हूँ, आखिर ये क्या हो रहा है। फिर बुलबुल चिड़िया के पास जाती है। चिड़िया बहन, मेरे दो अंडों में से सिर्फ एक ही अंडे में से बच्चा बाहर आया है और दूसरे अंडे से बच्चा बाहर नहीं निकल रहा है। मुझे मेरे बच्चे की बहुत चिंता हो रही है चिड़िया बहन। ऐसे कैसे हो सकता है बुलबुल बहन, आपने दोनों अंडे एक साथ दिए थे तो दोनों बच्चे भी अंडे से एक साथ ही बाहर आने चाहिए थे। चलो बुलबुल बहन, मैं देखती हूँ आपके अंडे को। फिर बुलबुल और रानी चिड़िया दोनों मिलकर बुलबुल के घोंसले में पहुंच जाते हैं। बुलबुल बहन, आपके अंडे के ऊपर ये दरारें कैसी हैं? पता नहीं चिड़िया बहन, मैंने तो इस अंडे को छुआ तक नहीं है। जब चिड़िया उस अंडे पर अपना एक पंजा रखती है तो वो अंडा टूट जाता है। बुलबुल बहन, इस अंडे को देखकर तो लगता है किसी ने आपके अंडे को बदलकर एक छिलके वाला अंडा रख दिया था, जिसके कारण उसमें से बच्चा बाहर नहीं निकल रहा था, क्योंकि उसमें कुछ भी नहीं है, वो तो खोखला अंडा है। आहा, <laughs> इसका मतलब मेरे अंडे को कोई खा गया है। शायद अब तक वो मेरे अंडे को खा भी लिया होगा उस पक्षी ने जिसने मेरा अंडा चुराया है। इसका मतलब मेरे अंडे को कोई ले गया है। शायद अब तक वो पक्षी मेरे अंडे को खा भी चुका होगा। बेचारी bulbul रोने लग जाती है। संभालो bulbul, हम उस चोर को पकड़ कर ही रहेंगे। अब मैं चलती हूँ। जब चिड़िया कालू के घोंसले की ओर से गुजरती है तो वो देखती है कालू कौवे के घोंसले के नीचे अंडे के छिलके गिरे हुए थे। अरे, ये अंडे के छिलके कौवों के घोंसले के नीचे क्यों गिरे हैं? क्या ये bulbul के अंडे हैं? शायद bulbul अपने अंडे के छिलकों को पहचान सकती है। फिर चिड़िया उन छिलकों को bulbul के पास ले जाती है और उसे पूछती है, bulbul बहन, इन छिलकों को गौर से देखिए और बताइए, क्या ये अंडे के छिलके आपके हैं? bulbul उस अंडे को गौर से देखती है और कहती है, हाँ चिड़िया बहन, ये मेरा ही अंडा है। <laughs> मेरा अंडा। bulbul बहन, आपके अंडे को उन जालिम कौवों ने ही खाया है। चलिए सभी जंगल के पक्षियों को इकट्ठा करते हैं और उन्हें सारी बात बताते हैं। चिड़िया और bulbul सारे जंगल के पक्षियों के पास जाते हैं। तोते भैया, कबूतर भैया, पिछले महीने जो कौवे हमारे जंगल में आए हैं वो अंडा चोरी करके खा रहे हैं। आप तो जानते हैं ये जंगल के नियमों के खिलाफ है। हमें उन कौवों को हमारे जंगल से बाहर भगाना होगा भैया। आज तो उसने bulbul का अंडा खाया है, क्या पता कल दूसरे पक्षियों का अंडा चुरा कर भी खा सकते हैं।
हाँ हाँ चिड़िया बहन, आप बिल्कुल ठीक कह रही हो। हम उन कौवों को यहाँ रहने नहीं देंगे। चलो चलते हैं।
फिर सभी पक्षियाँ मिलकर कालू कौवे के पास जाते हैं। कालू और sundri इन सभी पक्षियों को देखकर डर जाते हैं।
क्या क्या हुआ पक्षियों, आप सब मेरे घोंसले में क्यों आए हो?
अभी तुम दोनों इस जंगल में नहीं रह सकते।
क्यों जाए हम इस जंगल से? क्या किया है हमने जो आप सब हमें इस जंगल से बाहर निकालने आ गए हो?
तुमने bulbul का अंडा चुरा कर खाया है sundri, मैंने मेरी आंखों से देखा है, तुम्हारे घोंसले के नीचे बुलबुल के अंडे के छिलके गिरे हुए थे।
क्या सबूत है चिड़िया तुम्हारे पास कि मैंने बुलबुल का अंडा खाया है?
मैं तुम्हारे जंगल गई थी सुंदरी, मुझे सब पता चल गया है कि तुम तुम्हारे जंगल में क्या-क्या कांड करके आई हो। तुम जंगल के सभी पक्षियों के अंडे चुरा चुरा कर खाया करती थी, हमें पता चल गया है। कबूतर भैया, तोते भैया, आपके पास तो डंडे हैं ना, उठाइए डंडे और मारिए इन कौवों को। सभी पक्षियों के हाथों में डंडे देखकर कालू और सुंदरी वहां से भाग जाते हैं।
ए सुंदरी, भागो जल्दी यहाँ से, ये पक्षी लोग बहुत गर्म हो गए हैं, हमको पीट पीट के मार डालेंगे। तेज भागो तेज।